नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, Russia Ukraine war जो है उसका दूसरा साल आप लोग को पता होगा शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक कोई भी इसका जो सॉल्यूशन है वो कहीं से भी निकलता हुआ नहीं दिख रहा है। इसके अलावा हाल में ही China ने मेडिएटर बन के ईरान और Saudi Arabia के बीच में जो पीस डील है वो साइन करवाया था और Chinese President Xi Jinping जो है ये अब है अपने Russia visit पे। इसीलिए अब ये मुद्दा चर्चा में बना हुआ है न्यूज़पेपर्स में कि क्या China जो है वो Russia और यूक्रेन के बीच में पीस करा सकता है या नहीं, या फिर इसको कराने की कोशिश करेगा कि नहीं। और इन सब की वजह से ऐसा कहा जा रहा है कि india पे एक बड़ा खतरा मंडरा रहा है। ये ईरान और Saudi Arabia वाला जो ट्रूस डील था उस पर भी ये कहा जा रहा था कि ये india के लिए एक बड़ा सेटबैक है और क्यों, इसके बारे में आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम लोग देखेंगे कि पास्ट में China ने कैसे कितने कितनी जगह पे जो पीस डील है वो कराने की कोशिश की और क्यों इसके इतने खराब रिकॉर्ड है। दरअसल होता क्या था कि कहीं पर भी China जो पीस डील कराना चाहता था उसको कहीं पर भी सफलता नहीं मिलती थी। ये जो ईरान और Saudi Arabia वाला पीस डील है, हालांकि GEOPOLITICAL वाइज देखो तो एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, लेकिन इसके अलावा अगर हम लोग बात करें सिर्फ China की मेहनत की बात करें तो China का कोई बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है नहीं। क्यों ये मैं कह रहा हूँ ये भी मैं आप लोग को बताऊंगा। उसके अलावा यूएसए हालांकि कहता तो है ईरान और Saudi Arabia वाले डील में भी उसने कहा है कि ये जो डील है हम लोग इसका welcome करते हैं, लेकिन यूएसए भी इससे बहुत ज़्यादा परेशान है ऐसा भी कहा जा रहा है और उसके लिए भी ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोग देखेंगे आगे क्यों ये सब कहा जा रहा है और क्या इसका कंक्लूजन है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ आप लोग को जानने को मिलेगा इस video में, बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। दरअसल हुआ क्या है कि आज यानी 20 मार्च 2023 से दो या तीन दिन के visit पे China के जो प्रेसिडेंट है Xi Jinping, ये गए हैं Russia और ये इनकी पहली visit है इस Russia Ukraine war के बाद। और आप लोग को पता होगा कि जब भी दो लीडर जब मिलते हैं तो काफी ज्यादा मुद्दों पे बात होती है, लेकिन एक मुद्दा जो सबसे ज्यादा सबकी नजर बटोरेगा वो होगा Russia Ukraine war के बारे में, इसमें क्या बातचीत होती है। Russia के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम लोग बात करें तो इस समय Russia की जो हालत है उसने जितना सोच रखा था कि वॉर जल्दी खत्म हो जाएगी और उससे ज़्यादा ये वॉर खींचता चला जा रहा है। इस चीज़ को देखते हुए Russia को तलाश है एक अच्छे फ्रेंड की जो Putin को और Russia को सहारा दे सके। हाल में ही आप लोग को पता होगा कि Putin के अगेंस्ट में एक अरेस्ट वारंट इशू किया गया था आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट द्वारा, जिसके बाद ऐसा कहा जा रहा था कि Putin का जो वर्ल्ड है वो सिकुड़ते जा रहा है, क्योंकि 123 मेंबर जो आईसीसी में है अब Putin उनके यहाँ visit कर नहीं सकते, नहीं तो चांसेस है कि वहां की गवर्नमेंट Putin को अरेस्ट करके सौंप दे आईसीसी को। इसीलिए इस सिचुएशन जो है Russia की, उसमें Putin और Russia चाहते हैं कि एक नया वर्ल्ड क्रिएट हो, एक नए उनको फ्रेंड जो है वो बने जो कि उनको सपोर्ट करे, ताकि उनपे जो वेस्ट का प्रेशर है वो ईज हो सके। कई आर्टिकल में ऐसा लिखा आ रहा है कि Putin जो है वो एक नया वर्ल्ड बनाना चाहते हैं, एक एंटी वेस्ट वर्ल्ड जो है उसको बनाना चाहते हैं, जिसके पार्ट होंगे China, India और कुछ Latin American and African countries. इसीलिए उनके लिए ये जो visit है Xi Jinping की, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है।
China जो है वो russia को हेल्प कर सकता है आर्म्स के कंपोनेंट प्रोवाइड करके या फिर मल्टीपर्पज सिविलियन इक्विपमेंट जो है वो प्रोवाइड करके जिनका इस्तेमाल वॉर के लिए भी किया जा सके। प्लस इकोनॉमिकली भी सपोर्ट कर सकता China russia को। इसके बारे में I don't think मेरे को ज्यादा बताने की जरूरत है। russia पे बहुत ज्यादा सैंक्शन लगे हैं वेस्ट की तरफ से, जिसके बाद से अपना जो ऑयल है, अपना जो एनर्जी है वो एक्सपोर्ट करना russia ने शुरू किया है China और india को। तो इकोनॉमी वाइज भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिल सकता है China से। इसके अलावा ये न्यूज़ भी आप लोग ने सुनी होगी कि यूएसए का कहना है कि China सोच रहा है कि वो अपने जो वेपन्स है वो प्रोवाइड करे russia को। तो ये जो सिचुएशन है इस, इस सबको देखते हुए China बहुत ज़्यादा इस समय इंपॉर्टेंट है russia के लिए। वहीं अगर हम लोग China के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप लोगों को पता होगा, जैसा कि मैंने बताया भी इंट्रो पार्ट में, कि China ने हाल में ही ईरान और Saudi Arabia के बीच में जो पीस है उसे करवाया था। इसीलिए Russia Ukraine war जो है ये इसके लिए एक और बड़ा अपॉर्चुनिटी है अपनी जो इमेज है उसे सुधारने के लिए, उसे बिल्डअप करने के लिए, ये शो करने के लिए वर्ल्ड को कि देखो जो वेस्टर्न कंट्रीज है जो लगातार ये कहती रहती है कि China डेप्ट पॉलिसी अपनाता है, एग्रेशन करता है अपने नेबर कंट्रीज के पास, और ऐसे दिखाती है कि China जो दुनिया भर में दुनिया भर में जितने भी इश्यूज है उसमें एक मेजर कंट्रीब्यूटर है। ये अपने यहाँ मुस्लिम्स पे अत्याचार करता है या फिर बाकी तरह के भी जो क्रिटिसिज्म China को मिलते हैं उसके अगेंस्ट में China जो है वो अपनी एक नई पिक्चर शो कर सकता है वर्ल्ड को कि देखो हम लोग एक बड़ा कंट्रीब्यूशन वर्ल्ड में कर सकते हैं पीस की ओर, और हम लोग ऐसा करना भी चाह रहे हैं। लेकिन चीजें इतनी सिंपल भी नहीं है। दरअसल है बात क्या है ना कि Russia Ukraine war में सारी वेस्टर्न कंट्रीज हम सब जानते हैं कि सपोर्ट कर रही है यूक्रेन को, और सिर्फ मॉरल सपोर्ट या डिप्लोमेटिक सपोर्ट नहीं, काफी ज्यादा वेपन सप्लाई कर रही हैं, पैसे से सपोर्ट कर रही हैं। तो ऐसे में अगर China के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो एक व्यू ये भी निकल के आता है कि जितना ज्यादा ये जो वॉर है Russia Ukraine war खींचेगा, उतना ही ज्यादा जो नाटो है, जो वेस्टर्न कंट्रीज है जो यूक्रेन को सपोर्ट कर रही हैं, उनके जो रिसोर्सेज है वो ड्राई अप होंगे, वो खत्म होते जाएंगे। और जितना इनके जो रिसोर्स है वो ड्राई अप होंगे उतना ही ज़्यादा चांसेस है कि China जब ताइवान को इन्वेड करे तब ये जो वेस्टर्न कंट्रीज है ये सपोर्ट ना करे China को, वो इस चीज़ में मिलिट्रीली इंटरफेयर ना करे। तो इससे ये फायदा मिल सकता है China को। तो इसीलिए देखना होगा कि क्या इस मीटिंग में जो बात है वो होती है। हालांकि पूरी जो क्लियर बात होगी वो तो सबके सामने नहीं आएगी, लेकिन फिर भी ये देखना होगा कि China जो है वो कौन सा रास्ता अपनाता है। क्या ये कहता है Putin को कि टाइम आ गया है अभी पीस करो, और इस पीस के लिए भी ये Putin को ये कहता है कि अपने जो ट्रुप्स है, जो एरिया आपने कैप्चर कर रखा है यूक्रेन का, उसको पीछे लो, या फिर यूक्रेन से कहता है कि कुछ कॉम्प्रोमाइज करो इसमें और पीस स्टैब्लिश करो। क्योंकि हाल में ही आप लोग को पता होगा कि China ने जो 12 पॉइंट पीस प्लान है Russia Ukraine war के लिए वो दिया था, जिसमें सबसे पहला ही पॉइंट China ने ये लिखा था कि दोनों कंट्रीज जो सोवरेनिटी है एक दूसरे की उसकी रिस्पेक्ट करें। अब इसका क्या मतलब निकाला जाए कुछ भी इसमें क्लियर नहीं है, क्योंकि यूक्रेन का भी जो पार्ट russia ने कैप्चर किया है वो russia फॉर्मली एनेक्स कर चुका है, यानी अपनी कंट्री में मिला चुका है।
तो इस सोवरेनिटी की ये लोग बात कर रहे हैं या, या फिर वॉर से पहले जो दोनों की टेरिटरीज थी उसकी ये लोग बात कर रहे हैं, इसमें कुछ भी क्लियर नहीं है। इसके अलावा और अगर आप लोग ये जो 12 पॉइंट पीस प्रोग्राम है इसमें अगर आप लोग देखेंगे तो इसमें एक पॉइंट मिलेगा आप लोग को कि ये जो कोल्ड वॉर मेंटेलिटी है इसको बंद किया जाए और यूनिलैटरल सैंक्शन जो है ये लगाना बंद किया जाए। तो इस पूरे 12 पॉइंट जो CHINA ने दिया है इससे आप लोग को बहुत क्लियर इंडिकेशन मिल रहा होगा कि CHINA का कहना है इनडायरेक्टली ही कि ये जो पूरा वॉर है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है वेस्टर्न कंट्रीज। सैंक्शन किसने लगाए? वेस्टर्न कंट्रीज ने। और कोल्ड वॉर मेंटेलिटी भी कौन शो कर रहा है? वेस्टर्न कंट्रीज से। इन्हीं ने यूक्रेन को प्रमोट किया ना कि जो नाटो है वो आप लोग ज्वाइन करो, जिसके बाद से ये जो वॉर है वो चालू हुआ। तो ये जो कोल्ड वॉर मेंटेलिटी है, अपना अपना जो मिलिट्री ग्रुप है उसको एक्सपेंड करने का, इसी के बारे में CHINA का कहना है कि इसको बंद करना चाहिए अगर पीस जो है वो स्टेब्लिश करना हो तो। तो जो फायदा है वो दोनों ही चीज में है, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, वॉर रुकवा के CHINA जो है वो अपनी इमेज सुधार सकता है, अपना जो डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस है वो बढ़ा सकता है और वर्ल्ड को एक नई पिक्चर अपनी पेश कर सकता है। और वॉर को रोकने में उतनी मेहनत नहीं करता है तो इसको फायदा मिलेगा ताइवान पे इसका जो इन्वेजन का प्लान है उसमें। लेकिन हम लोग विश करेंगे और सारे जो कंट्रीज है वो भी ये विश कर रहे होंगे कि पीस जो है उसी को प्रमोट करे Xi Jinping, क्योंकि ये एक दो गिने चुने लीडर्स में से हैं जो उनकी दोनों कंट्रीज से, चाहे वो russia हो गया या यूक्रेन हो गया, उनसे बनती है। और यूएसए जो अब तक सारी जो पीस टॉक्स होती थी उस, उसमें मेडिएटर बनता था, नेगोशिएशन करवाने की कोशिश करता था, वो इस वॉर में जाहिर सी बात है फेल हो रहा है। इसके अलावा अगर हम लोग कुछ एक्सपर्ट्स की माने तो उनका कहना है कि CHINA ने ये जो ईरान और Saudi Arabia के बीच में पीस डील करवाई है ये हालांकि welcome है, लेकिन कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि ईरान और Saudi Arabia जो है वो, वो दोनों खुद ही तैयार थे और काफी टाइम से ये चाह रहे थे कि जो आ, उनके बीच में टसल है वो खत्म और अच्छे रिलेशन स्टेब्लिश हो सके। तो उसमें खाली CHINA ने इन लोगों को एक टेबल पे लाने का काम किया है, इसमें कोई बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं है। लेकिन russia और यूक्रेन वॉर का जो सिचुएशन है उसमें आप लोग को भी पता होगा कि दोनों ही अभी तक कॉमन पॉइंट पे पहुंच ही नहीं पाए। जैसा कि मैंने पहले भी बता दिया, यूक्रेन जो है उसकी शर्त है कि जो पहले था, जो इस वॉर से पहले सिचुएशन थी, जो टेरिटरी हम लोग के पास थी, प्लस ये लोग तो क्रीमिया को भी कहते हैं जो russia ने 2014-15 में कब्जाया था, उसको हमें सौंपो तभी जाके पीस जो है वो स्टेब्लिश हो पाएगा। और russia इस चीज़ पर तैयार नहीं है, तो एक कॉमन पॉइंट दोनों में मिल नहीं पाया है। इसीलिए कई एक्सपर्ट का ऐसा कहना है कि CHINA अगर कोशिश करेगा भी तब भी ये चीज़ अचीव कर पाना उसके बस की बात नहीं है। इसके अलावा अगर आप लोग CHINA की हिस्ट्री भी देखो ना, जब जब उसने पीस टॉक करवाने की कोशिश की है तब तक उसको फेलियर मिला है। 2018 में CHINA ने मालदीव्स में उस समय के जो प्रेसिडेंट थे अब्दुल्ला यमीन, उस, उनकी जो फॉर्मर प्रेसिडेंट हुआ करते थे मालदीव्स के मोहम्मद नशीद के साथ काफी ज्यादा प्रॉब्लम चल रही थी। पूरा जो मालदीव्स है उसमें क्राइसिस देखने को मिल रहा था। इसमें CHINA ने इंटरफेयर करने की कोशिश की। इसमें CHINA ने यह कह दिया कि यूएन का इंटरवेंशन करना इसमें गलत है और खुद से यहाँ पर पीस स्टेब्लिश करने की कोशिश की। लेकिन CHINA को मिला क्या, इलेक्शन हुआ और इलेक्शन में अब्दुल्ला यमीन जो कि क्लोज थे काफी ज्यादा CHINA के, वो हार गए और मोहम्मद सोली जो थे वो प्रेसिडेंट बन गए। और इसके बाद उनने फिर अपनी जो india फर्स्ट पॉलिसी उसको फिर से मालदीव्स की पॉलिसी बनाई। ऐसा ही फिर म्यांमार में भी देखने को मिला, वहां पर मुस्लिम रेबल्स जो थे उनकी गवर्नमेंट के साथ प्रॉब्लम थी, आप लोग को पता होगा रोहिंग्या इशू काफी आप लोग सुनते होंगे। वहां पर CHINA ने कोशिश की पीस कराने की, जो मुस्लिम रेबल ग्रुप्स थे उनको और गवर्नमेंट को एक टेबल पे लाने की, लेकिन फिर 2021 में आर्मी रूल वहां पर आ गया, आर्मी ने टुक ओवर कर लिया म्यांमार पे, और China के ये भी जो एफर्ट्स थे ये भी फेल हो गए। फिर अफगानिस्तान में और अफगानिस्तान से पाकिस्तान की जो सुलह है वो भी कराने की कोशिश की थी China ने, लेकिन तालिबान ने टुक ओवर कर लिया अफगानिस्तान में, और फिर ये भी जो जो China ने एफर्ट किए थे वो वेस्ट हो गए। तो कोशिश काफ़ी की है China ने पास्ट में, लेकिन कहीं पर भी इसको अच्छा रिजल्ट मिला नहीं, और इसीलिए जब इसके पास एक्सपीरियंस ही नहीं है तो एक केवल Saudi Arabia और ईरान का जो डील है वो करा देने से इसकी कोई बहुत ज़्यादा क्रेडिबिलिटी और बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इस पर नहीं बन जाता। हालांकि थोड़ा बहुत ट्रस्ट जो है इससे गेन किया इसने, लेकिन उसके बाद भी बहुत ज़्यादा भी इस चीज़ को नहीं कहा जा सकता कि China जो है वो करवा ही लेगा ये Russia Ukraine war जो है उसमें पीस। बाकी तो फिर फ्यूचर में क्या होता है ये हम लोग को देखना होगा। मैं भी ये चाहता हूँ कि ये जो एक्सपर्ट्स का स्पेकुलेशन है कि China के लिए मुश्किल है ये करा पाना, ये गलत निकले, लेकिन अगर फैक्ट्स की बात करें और हिस्ट्री की बात करें तो ऐसा होता हुआ दिख नहीं रहा। इसके अलावा अगर हम लोग india के पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करें तो अगर मान लो China पीस एस्टेब्लिश करा ही देता है तो ये एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा india के लिए भी। ये जो इसने ईरान और Saudi Arabia के बीच में डील कराई ना, इसी को कई एक्सपर्ट्स ऐसा कह रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा सेटबैक है india के लिए। कई ऐसे भी हैं जो इसको कह रहे हैं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर व्यूज़ जो मैं पढ़ रहा था न्यूज़पेपर्स में वो इसी तरीके के थे कि india के लिए ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है। और ये चीज़ इसी बात से क्लियर होती है कि india ने लगभग एक वीक तक तो इस पर कुछ कहा ही नहीं। एक वीक बाद जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है उसकी तरफ से ये स्टेटमेंट आता है कि हम लोग जो पूरी डेवलपमेंट है इसको वॉच कर रहे हैं और हमारे जो रीजन के कंट्रीज है उसके साथ अलग रिलेशन है, अलग इंटरेस्ट है, इस पीस डील से उन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। लेकिन जो रियलिटी है वो ये कि पिछले कुछ सालों में india जो है वो काफ़ी ज़्यादा इस रीजन की कंट्रीज से अपनी जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है उसे इम्प्रूव करने में टाइम और पैसा दोनों ही इन्वेस्ट कर चुका है। और जिसका एक बड़ा रीज़न ये भी था कि ये जो कंट्रीज है वो कहीं बहुत ज़्यादा क्लोज ना हो जाए China के और india पूरे रीजन में आइसोलेट ना हो जाए। लेकिन इन सब के बाद ऐसा देखने को मिल रहा है कि China की जो डिप्लोमेसी है उसने आउट मैन्यूवर कर दिया है india की डिप्लोमेसी को। China के लिए एक बड़ी विन है ये, और China के लिए अगर विन है तो जाहिर सी बात है india के लिए एक लॉस है। हो सकता है कल को india का जो इन्वेस्टमेंट है, india के जो इंटरेस्ट है इस रीजन है, ईरान में आप लोग को पता हो india ने चाबहार पोर्ट डेवलप किया है, इन सब पे पूरे india के इंटरेस्ट पे कल को असर देखने को मिल सकता है China के बढ़ते हुए डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस के इस रीजन में। और लेट मी टेल यू, ये जो ईरान है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्री है india के लिए। पाकिस्तान से हम लोग को बनती नहीं, इसलिए पाकिस्तान हम लोग को ट्रेड करने का रास्ता देता नहीं सेंट्रल एशिया में, उसके बाद आगे यूरोप में, और ईरान से फिर हम लोग को रास्ता मिलता है इस एरिया में ट्रेड करने के लिए। इसको ऐसे भी देखा जा रहा है, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि india के लिए उतना बड़ा सेटबैक नहीं है, ये कहा जा रहा है कि india के लिए नहीं बल्कि यूएसए के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है, क्योंकि यूएसए हमेशा से इस एरिया में अपना जो इन्फ्लुएंस है वो बनाए रखता। और सिर्फ इस एरिया में ही नहीं, बाकी भी अफगानिस्तान वगैरह में भी आप लोग को पता होगा यूएसए जो है वो पीस के नाम पे अपने मिलिट्री प्रेजेंस जो वो बनाए रखता है। और CHINA की मदद से यहाँ पर जो पीस आई है, इससे ये मैसेज जा रहा है, ये सिग्नल जा रहा है वर्ल्ड में कि यूएसए की जो प्रेजेंस है वो केवल अनार्की लेके आती है, केवल अशांति लेके आती है, और CHINA जो है वो इंपॉर्टेंट पीस ब्रोकर है या पीस ब्रोकर बन सकता है वर्ल्ड का। के अलावा भी अगर आप लोग देखो ना तो इस समय CHINA के पास इकोनॉमी है, उसके पास अच्छी मिलिट्री है, अच्छे वेपन्स वगैरह है। सिर्फ एक चीज जो उसके बहुत ज्यादा कमी थी अब तक वो थी उसकी डिप्लोमेटिक प्रेजेंस। पूरी वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो उसके खिलाफ थी। फिर उसके अलावा जो लो इनकम कंट्रीज थी वो भी CHINA की जो डेप्ट ट्रैप पॉलिसी है उसके आर्गुमेंट से डरा करती थी। इसीलिए दुनिया में CHINA जो है वो एक तरीके से गिरता हुआ दिख रहा था। लेकिन इस पीस में ब्रोकर बनने के बाद और Russia Ukraine war में अगर पीस स्टेब्लिश कर देता है तो उसके बाद और भी CHINA की ये जो डिप्लोमेसी है ये धीरे धीरे इंप्रूव होते हुए दिख रही है, अपनी जो प्रेजेंस है वो शो कर रही है और एक नया वर्ल्ड CHINA जो है उस, उसके द्वारा क्रिएट करने की कोशिश दिख रही है इसमें। और इस चीज का जाहिर सी बात है उन कंट्रीज पे असर पड़ेगा जिसकी CHINA से रिलेशन जो है वो अच्छे नहीं है। क्लियर वर्ड में अगर मैं बोलूँ तो जाहिर सी बात है india के भी इंटरेस्ट में ये चीज नहीं है। ओके, तो इतना ही था गाइज इस video में। आई होप ये video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.